C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा नौ के लिए उर्दू की पाठ्यपुस्तक नवाए उर्दू भाग एक। आइए अब सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का सोलहवां सबक।
ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली। सफ़ा नंबर एक सौ सैंतीस। नज़्म।
तारुफ़ नज़्म।
नज़्म के मानी इंतज़ाम, तरतीब या आराइश के हैं। आम और वसी मफ़हूम में ये लफ्ज़ नज़्र के मद्द मुकाबिल के तौर पर इस्तेमाल होता है और इससे मुराद पूरी शायरी होती है। इसी में वो तमाम असनाफ़ और असालीब शामिल होते हैं जो हियत के एतबार से नस्र नहीं हैं। इस्तिलाही मायनों में गज़ल के अलावा तमाम शायरी को नज़्म कहते हैं। आम तौर पर नज़्म का एक मरकज़ी ख़याल होता है, जिसके गिर्द पूरी नज़्म का ताना बाना बुना जाता है। ख़याल का तदरीजी इर्तिक़ा भी नज़्म की एक अहम ख़ुसूसियत बताया गया है। तवील नज़्मों में ये इर्तिक़ा वाज़ेह होता है। मुख्तसर नज़्मों में ये इर्तिक़ा वाज़ेह नहीं होता और अक्सर व बेशतर एक तासुर की शक्ल में उभरता है। नज़्म के लिए ना तो हियत की कोई कैद है और ना मौज़ूआत की। सफ़ा नंबर एक सौ अड़तीस। चुनांचे उर्दू में गज़ल और मसनवी की हियत में नज़्में और आज़ाद व मुअर्रा नज़्में भी लिखी गई हैं। इस तरह कोई भी मौज़ू नज़्म का मौज़ू हो सकता है। हियत के एतबार से नज़्म की चार किस्में हो सकती हैं।
एक, पाबंद नज़्म। ऐसी नज़्म जिसमें बहर के इस्तेमाल और काफ़ियों की तरतीब में मुकर्ररा उसूलों की पाबंदी की गई हो, पाबंद नज़्म कहलाती है। नए अंदाज की ऐसी नज़्में भी जिनके बंदों की साख्त मुरव्वजा हयतों से मुख्तलिफ़ हों या जिनके मिसरों में काफ़ियों की तरतीब मुरव्वजा उसूलों के मुताबिक ना हों, लेकिन इनके तमाम मिसरे बराबर के हों और इनमें काफ़िये का कोई न कोई इल्तिज़ाम ज़रूर पाया जाए, पाबंद नज़्में कहलाती हैं।
दो, नज़्म मुअर्रा। ऐसी नज़्म जिसके तमाम मिसरे बराबर के हों मगर उनमें काफ़िये की पाबंदी ना हो, नज़्म मुअर्रा कहलाती है। कुछ लोगों ने इसे नज़्म आरी भी कहा है।
तीन, आज़ाद नज़्म। ऐसी नज़्म जिसमें ना तो काफ़िये की पाबंदी की गई हो और ना ही तमाम मिसरों के अरकान बराबर हों, यानी जिसके मिसरे छोटे बड़े हों, आज़ाद नज़्म कहलाती है।
चार, नसरी नज़्म। नसरी नज़्म छोटी बड़ी नसरी सतरों पर मुश्तमिल होती है। इसमें रदीफ़, काफ़िये और वज़न की पाबंदी नहीं होती। आजकल नसरी नज़्म का रिवाज दुनिया की तमाम ज़बानों में आम है। सफ़ा नंबर एक सौ उनतालीस। तारुफ़ शायर, ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली, अठारह सौ सैंतीस ईस्वी से 1914 ईस्वी तक।
अल्ताफ़ हुसैन हाली पानीपत में पैदा हुए। इनकी इब्तिदाई तालीम वतन में और कुछ तालीम दिल्ली में हुई। वो उर्दू के अदबी नज़रिए साज, नाकिद, सवाने निगार और साहिब तर्ज इंशा परवाज़ हैं। शायर की हैसियत से भी उनका मर्तबा बहुत बुलंद है। उनका असल कारनामा ये है कि उन्होंने उर्दू शायरी को नई राहों पर डाला, गज़ल और कसीदे की खामियों को वाज़ेह किया। उनकी गज़लें और नज़में लुत्फ़ और असर के एतबार से आला दर्जे की हैं। इनके कलाम में सादगी, दर्दमंदी और जज्बात की पाकीज़गी पाई जाती है। इनकी चार अहम किताबें हयात सादी, मुक़दमा शेर व शायरी, यादगार गालिब और सर सैयद की सवानेह हयात जावेद हैं।
मौलाना हाली शेर व अदब को महज़ मुसर्रत हासिल करने का ज़रिया नहीं समझते थे। वो शायरी की मकसदियत के कायल थे। उनका ख़याल था कि शायरी ज़िंदगी को बेहतर बनाने में मददगार हो सकती है और दुनिया में इससे बड़े बड़े काम लिए जा सकते हैं। वो शायरी के लिए तख़य्युल, मुताला कायनात और मुनासिब अल्फाज की जुस्तजू को ज़रूरी समझते थे। हाली को ग़ालिब, शैफ्ता और सर सैयद की सोहबत हासिल थी, जिससे उनके तनकीदी शऊर को जिला मिली। हाली ने एक तवील नज़्म मदू जज़ इस्लाम मुसद्दस की शक्ल में लिखी, जिसके बारे में सर सैयद ने कहा कि क़यामत के दिन जब खुदा पूछेगा कि तू क्या लाया है तो मैं कहूँगा कि हाली से मुसद्दस लिखवा कर लाया हूँ। सफ़ा नंबर एक सौ चालीस। Taleem se be Tawazjjohi का नतीजा। शायर ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली।
जिन्होंने के तालीम की कद्र कीमत ना जानी मुसल्लत हुई उन पे जुल्मत। मलूक और सलातीन ने खोई हुकूमत, घरानों पे छाई अमीरों के निकबत। रहे ख़ानदानी ना इज़्ज़त के काबिल, हुए सारे दावे शराफत के बातिल।
न चलते हैं वहाँ काम कारीगरों के, न बरकत है पेशे में पेशेवरों के। बिगड़ने लगे खेल सौदागरों के, हुए बंद दरवाजे अक्सर घरों के। कमाते थे दौलत जो दिन रात बैठे, कमाते थे दौलत जो दिन रात बैठे, वो अब हैं धरे हाथ पर हाथ बैठे। हुनर और फन वहाँ हैं सब घटते जाते, हुनरमंद हैं रोज़ो शब घटते जाते। अदीबों के फज़लो अदब घटते जाते, तबीब और उनके मतब घटते जाते। हुए पस्त सब फलसफी और मनाजिर, हुए पस्त सब फलसफी और मनाजिर, न नाजिम है सरसब्ज उनके न नाशिर। अगर एक पहनने को टोपी बनाएँ तो कपड़ा वो एक और दुनिया से लाएँ, जो सीने को वो एक सुई मंगाएँ तो मशरिक से मगरिब में लेने को जाएँ। हर एक शय में गैरों के मोहताज हैं वो, मैकेनिक्स की रौ में ताराज हैं वो। जो मगरिब से आए न माले तिजारत, तो मर जाएँ भूखे वहाँ अहले हरफत। हो तज्जार पर बंद राहे मईशत, दुकानों में ढूंढें न पाएँ बज़ात। पराए सहारे हैं व्यापार वहाँ सब, तुफैली हैं सेठ और तुज्जार वहाँ सब। ये हैं तरके Taleem की सब सजाएँ, वो काश अब भी गफलत से बाज अपनी आएँ। मुबादा रहे आफियत फिर ना पाएँ, कि हैं बेपनाह आने वाली बलाएँ। हवा बढ़ती जाती सरे रह गुजर है, चरागों को फानूस बिन अब खतर है। लिए फर्द बख्शिए दौरां खड़ा है, हर एक फौज का जायजा ले रहा है। जिन्हें माहिर और करतबी देखता है, उन्हें बख्शता तेग़ो तबलो नवा है। ये हैं बेहुनर यक कलम छूटते जाते, रिसालों से नाम उनके हैं कटते जाते। ये हैं बेहुनर यक कलम छुटते जाते, रिसालों से नाम उनके हैं कटते जाते।
सफ़ा नंबर एक सौ इकतालीस।
मश्क। लफ्ज़ मानी। बेतवज्जही,
ध्यान न देना, ताल्लुक न रखना।
मुसल्लत,
छाया हुआ, हावी।
नकबत,
मुफलिसी, बदहाली, ख्वारी।
ज़ुल्मत,
अंधेरा, तारीकी।
बातिल,
झूठ।
पेशा,
वो काम जो रोजी कमाने के लिए किया जाए।
फ़ज़ल,
बुजुर्गी, मेहरबानी।
तबीब,
इलाज करने वाला हकीम।
मतब,
दवाखाना।
नाशिर,
फैलाने वाला यानी किताबें छापने वाला।
नाज़िम,
इंतज़ाम करने वाला सेक्रेटरी के माने में भी मुस्तामिल है।
ताराज,
बर्बाद।
अहले हरफत,
कारीगर।
तज्जार,
ताजिर की जमा तिजारत करने वाले।
मईशत,
कारोबार, रोजी, सबब ज़िंदगी।
बज़ात,
पूंजी, सामान।
तुफ़ैली,
बिन बुलाया मेहमान।
मुबादा,
कहीं ऐसा न हो, खुदा न ख्वास्ता।
राह आफ़ियत,
बचाव का रास्ता, खैरियत का रास्ता।
तिब्ल,
नकारा।
नवा,
आवाज़।
रिसालों।
रिसाले की जमा, फौजी दस्ता।
सफ़ा नंबर एक सौ बयालीस। गौर करने की बात।
किसी भी फर्द, जमात, कौम और मुल्क की तरक्की के लिए तालीम बहुत ज़रूरी है। दुनिया के वही ममालिक और कौमें खुशहाल और तरक्की पजीर हैं, जहाँ के शहरियों में हर तरह की तालीम और इल्म हुनर मौजूद है।
इस नज़्म में हिंदुस्तानी कौम की तालीम से दूरी को मौजू बनाया गया है और तालीम के न होने की वजह से जो नुकसानात होते हैं, उन पर रोशनी डाली गई है।
ये नज़्म मुसद्दस के फॉर्म हियत में लिखी गई है। मुसद्दस उस नज़्म को कहते हैं जिसके एक बंद में छह मिसरे होते हैं। इस नज़्म में सादा और सलीस ज़बान का इस्तेमाल हुआ है।
सफ़ा नंबर 143। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक।
तालीम की कदर कीमत क्या है?
सवाल नंबर दो।
हुकूमत और कौमों पर ज़वाल कैसे आता है?
सवाल नंबर तीन।
शराफत और इज़्ज़त का मयार क्या है?
सवाल नंबर चार।
तर्क तालीम के क्या-क्या नुकसानात हैं?
सवाल नंबर पाँच।
किसी मुल्क और वहाँ के आवाम की तरक्की किन चीज़ों से हो सकती है?
सफ़ा नंबर एक सौ चवालीस। अमली काम।
इस नज़्म को बुलंद आवाज़ से पढ़िए।
नज़्म के बंद नंबर एक से चार तक खुशखत लिखिए।
नज़्म के पहले बंद का मतलब लिखिए।
इनमें से वाहिद की जमा और जमा की वाहिद बनाकर लिखिए। मुल्क, सुल्तान, अमीरों, पेशेवरों, सौदागरों, तबीब, मंजर, तज्जार, रिसालों, फौज।
तालीम के फ़ायदे पर एक मज़मून लिखिए।
इसके साथ सोलहवां सबक यहाँ ख़त्म होता है। इसके बाद सबक सत्रह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.